Hello friends friends science by Galib sir में आपका मोस्ट वेलकम है। तो इलेक्ट्रिसिटी का बहुत सारा लेक्चर हम लोग ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। तो यह इलेक्ट्रिसिटी का लास्ट टॉपिक है जिसमें हम लोग सीखेंगे इलेक्ट्रिक पावर क्या होता है। Hello friends friends science by Galib sir में आपका मोस्ट वेलकम है। इस वीडियो में हम लोग इलेक्ट्रिसिटी का एक जो नया टॉपिक है इलेक्ट्रिक पावर, उसको हम लोग सीखेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हीटिंग इफेक्ट क्या होता है करंट का, उसको ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं, जिसको हम लोग जूल्स लॉ भी बोलते हैं। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे इलेक्ट्रिक पावर क्या होता है। तो देखिए, इलेक्ट्रिक पावर से पहले हम लोग समझते हैं पावर क्या होता है। पावर जैसे हम लोग आम भाषा में यूज करते हैं, जो उसके पास ज़्यादा पावर है उसके पास कम पावर है, तो पावर का सिंपल मतलब होता है आप किस रेट से काम कर रहे हैं। तो अगर कोई आदमी कम समय में ज़्यादा काम करता है तो उसका पावर जो होगा अधिक होगा, और कोई आदमी अगर ज़्यादा समय में कम काम करता है तो हम बोलेंगे उसका पावर क्या है, कम है। तो एक ही समय में अगर दो आदमी काम कर रहे हैं, एक ज़्यादा काम किया एक कम काम किया, तो जो ज़्यादा काम किया, ठीक है, उसका पावर ज़्यादा होगा, और जो कम काम करेगा दिए गए समय में उसका पावर क्या होगा, कम होगा। तो पावर का सिंपल मतलब हो जाएगा काम करने का रेट, मतलब वर्क अपॉन टाइम। काम करने का जो रेट है, रेट का मतलब टाइम, तो काम करने का जो रेट है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, पावर बोलेंगे, ठीक है। तो P बराबर हो जाएगा वर्क अपॉन T, ये जनरल फॉर्मूला हो गया। इसी को वर्क जो होता है, वर्क से ही क्या आता है, एनर्जी आता है, एनर्जी से वर्क आता है, दोनों का फॉर्मूला सेम होता है। तो वर्क की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, एनर्जी अपॉन टाइम। मतलब एक दूसरा डिफिनेशन हम बना सकते हैं, आप वर्क किस रेट से कर रहे हैं या एनर्जी किस रेट से खर्च हो रहा है उसको भी हम लोग क्या बोल सकते हैं, पावर बोल सकते हैं। तो पावर को दो तरीके से बोल सकते हैं, एक किस रेट से आप वर्क कर रहे हैं, दूसरा किस रेट से एनर्जी खर्च हो रहा है, क्योंकि एनर्जी खर्च होगा तभी तो वर्क होगा, तो किस रेट से एनर्जी खर्च हो रहा है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, पावर बोलेंगे, ठीक है। तो ये दोनों फॉर्मूला बेसिक है, इसको याद रखिएगा। अब देखिए, अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रिकल पावर। तो इलेक्ट्रिकल पावर का मतलब हो गया जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो किस रेट से खर्च हो रहा है। तो इलेक्ट्रिक पावर का मतलब हो गया इलेक्ट्रिकल एनर्जी किस रेट से खर्च हो रहा है या किस रेट से बर्बाद हो रहा है, उस रेट को हम लोग बोलेंगे इलेक्ट्रिक पावर। तो इलेक्ट्रिक पावर का सिंपल मतलब हो गया इलेक्ट्रिकल एनर्जी किस रेट से खर्च हो रहा है या किस रेट से बर्बाद हो रहा है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रिक पावर बोलेंगे। खर्च के अलावा कुछ एनर्जी वेस्ट भी हो जाता है, तो वो खर्च हो तब फैन ऑन चला लेते हैं उसमें खर्च हो जाए तब, या वेस्ट हो जाए तब, ठीक है, वो किस रेट से खर्च हो रहा है या वेस्ट हो रहा है, that is called electric power. अब हम लोग फार्मूला का बात करेंगे, तो बेसिक फार्मूला क्या होगा, P बराबर वर्क अपॉन टाइम या एनर्जी अपॉन टाइम लिख सकते हैं। और एनर्जी जो था इलेक्ट्रिकल फार्मूला में अगर हम बात करेंगे तो जो हीट एनर्जी था, जो हीटिंग इफेक्ट में जो हम लोग पढ़े थे, E बराबर क्या था, आई स्क्वायर आर टी, यहाँ पे आई स्क्वायर आर टी लिख सकते हैं अपॉन टी, टी टी कट जाएगा तो P बराबर आप क्या लिख सकते हैं, आई स्क्वायर आर लिख सकते हैं। और आई आर बराबर क्या होता है, आई आर बराबर होता है भी, तो यहाँ पे आई और आई आर को भी में लिख सकते हैं, तो पी बराबर क्या हो गया, वी आई। तो पी बराबर वी आई आप याद रखिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। अब भी को आई आर में बदल के आई स्क्वायर आर लिख सकते हैं, या आई को भी में बदल के भी स्क्वायर बटा आर लिख सकते हैं। तो ये मेन फॉर्मूला हो गया पी बराबर वी आई। तो इलेक्ट्रिकल पावर का फॉर्मूला हो जाएगा भी इंटू आई, और मेन फॉर्मूला याद रखिएगा, पावर का जो मेन फॉर्मूला होगा वो होगा वर्क अपॉन टाइम या एनर्जी अपॉन टाइम, ठीक है। और इसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलेंगे तो P बराबर क्या आ गया, वी आएगा। यहाँ पे आपको बता दिए P बराबर वी आई, ये मेन फॉर्मूला याद रखिएगा। अब V को अगर I में बदलेंगे तो आई स्क्वायर आर हो जाएगा P बराबर, या अगर हम I को V में बदलते हैं तो P बराबर क्या हो जाएगा, V स्क्वायर बट्टा आर हो जाएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बेसिक है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पावर समझ गए हम लोग। अब देखिए एसआई यूनिट क्या होता है, तो पावर का एसआई यूनिट क्या होता है भाई, वाट होता है, ठीक है। और अदर यूनिट क्या होता है, किलो वाट होता है। हॉर्स पावर भी वाट का ही यूनिट होता है, और एक हॉर्स पावर में 746 वाट होता है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे वन वाट का मतलब क्या होता है। अब वन वाट को दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। एक बेसिक, एक वाट, वाट मतलब क्या होता है, एनर्जी अपॉन टाइम। तो वन वाट बराबर आप लिख सकते हैं वन जूल अपॉन वन सेकेंड, मतलब एक सेकेंड में कितना एनर्जी खर्च हुआ उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, वन वाट बोलेंगे। तो वन वाट बराबर one joule upon one second, मतलब एक सेकेंड में अगर एक जूल एनर्जी खर्च हो रहा है किसी काम को करने में, तो हम बोलेंगे उसका पावर कितना है, वन वाट है। मतलब वो एक सेकेंड में एक जूल वर्क किया है या एक जूल वो एनर्जी खर्च किया है, ठीक है। इसी को दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। इलेक्ट्रिकल पावर का बात करेंगे तो P बराबर कितना था, वी आई। तो ये भी हम बोल सकते हैं इलेक्ट्रिकल पावर बराबर ये भी डिफाइन कर सकते हैं जे एक एम्पियर, आई हो गया आपका करेंट और भी हो गया आपका वोल्टेज। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर एक एम्पियर करेंट, ठीक है, रन करता है, ठीक है, कितना पोटेंशियल डिफरेंस में, एक वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस में, तो हम कहेंगे उसका पावर कितना होगा, उसका पावर वन वाट होगा। तो वन वाट को दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, एक वन वाट बराबर one joule upon one second, तो एक सेकेंड में एक जूल एनर्जी खर्च होता है तो वन वाट हो जाएगा। दूसरा इसको लिख सकते हैं जब एक एम्पियर का पावर, ठीक है, एक वोल्टेज के साथ रन करेगा, पोटेंशियल डिफरेंस अगर एक वोल्टेज होगा, एक वोल्ट होगा, तो उसको हम लोग बोलेंगे, उस पावर को बोलेंगे वन वाट, ठीक है। ठीक है, तो दोनों तरीके से हम लोग डिफाइन कर लिए। अब वाट हो गया वन वाट, याद रखिएगा, ठीक है। वन वाट जनरल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, one joule upon one second. दूसरा आप वन वाट को लिख सकते हैं one ampere current four into one voltage, ठीक है। वन किलो वाट बराबर कितना हो जाएगा, तो एक वाट में एक जूल पर सेकेंड, तो एक किलो वाट में क्या हो जाएगा, एक हज़ार वाट। एक हज़ार वाट को क्या बोलेंगे, एक किलो वाट बोलेंगे, ठीक है। किलो मतलब एक हज़ार होता है। और इसी को आप जूल पर सेकेंड में भी लिख सकते हैं, एक हज़ार जूल पर सेकेंड, ठीक है। तो ये सब यूनिट हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो वन वाट को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, वोल्ट इंटू वन एम्पियर, या वन वाट को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। और एक किलो वाट मतलब हो जाएगा एक हज़ार वाट। इलेक्ट्रिकल एनर्जी का और भी यूनिट होता है, जैसे वाट आवर जो होता है वो किसका यूनिट होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी का। दूसरा एक वाट आवर हो गया, एक किलो वाट आवर होता है, याद रखिएगा। अब देखिए वन वाट आवर का मतलब क्या होता है, इस पर भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो जब एक वाट का पावर, जैसे बल्ब हो, फैन हो, अगर कोई एक वाट का पावर है, कोई भी डिवाइस है और एक घंटा के लिए रन करता है, तो हम बोलेंगे जो उसमें कितना एनर्जी खर्च हुआ, वन वाट आवर उसने एनर्जी खर्च किया, ठीक है। दो वाट आवर का मतलब हो जाएगा, दो वाट का अगर कोनो डिवाइस है और एक घंटा के लिए चलता है तो दो वाट आवर हो जाएगा, ठीक है। एक किलो वाट का मतलब क्या होता है, एक किलो वाट का मतलब होता है जब कोई डिवाइस एक किलो वाट पावर का है और वो एक घंटा के लिए चलता है, ठीक है। तो एक घंटा के लिए कोई ऐसा डिवाइस है जिसका पावर वन किलो वाट है, तो वन किलो वाट पावर वाला कोई डिवाइस एक घंटा के लिए चलेगा तो वो कितना एनर्जी को खर्च करेगा, वन किलो वाट आवर, ठीक है। नाम से जाहिर है वन किलो वाट आवर मतलब एक घंटा में वो एक किलो वाट पावर वाला डिवाइस एनर्जी जितना खर्च करेगा उसको वन किलो वाट बोलेंगे, ठीक है। और याद रखिएगा, पहले भी बताते, वन किलो वाट आवर का मतलब होता है कितना जूल एनर्जी, तो यह होता है थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस का पावर सिक्स जूल एनर्जी, इतना एनर्जी एक घंटा में खर्च होता है, ठीक है। किसके द्वारा, एक किलो वाट डिवाइस द्वारा। नीचे लिखे भी हैं। तो कमर्शियल यूनिट क्या होता है, तो जो हम लोग यूनिट बात करते हैं घर में, जैसे एक यूनिट, दो यूनिट, तो एक यूनिट का मतलब हो गया कितना एनर्जी खर्च हुआ है, एक किलो वाट आवर, मतलब एक के डब्ल्यू एच। दो यूनिट अगर खर्च हुआ है तो दो किलो वाट आवर, ठीक है। पचास यूनिट खर्च हुआ है तो पचास किलो वाट आवर, साठ यूनिट खर्च हुआ है तो साठ किलो वाट आवर। अब इसको आपको जूल में बदलना है तो क्या कीजिए आप थ्री पॉइंट सिक्स गुने थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस का पावर सिक्स से गुना कर दीजिएगा तो पूरा एनर्जी आपका आ जाएगा। तो जो बिल देते हैं, ठीक है, जो बिजली हम लोग खर्च करते हैं, जितना एनर्जी खर्च करते हैं उसका देते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा वन किलो वाट जो है आपका वन किलो वाट आवर, यह जो है आपका कमर्शियल यूनिट है एनर्जी का, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे इसको तोड़ दिए, वन किलो वाट मतलब हो गया एक हज़ार वाट, एक किलो वाट का मतलब एक हज़ार वाट और आवर का मतलब हो गया छत्तीस सौ सेकेंड। इसको बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स गुना दस का पावर सिक्स, इतना जूल हो जाएगा। तो इलेक्ट्रिकल पावर क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या होता है, हम लोग समझ चुके हैं। उस पर बेस्ड क्वेश्चन अब हम लोग करते हैं। पहला क्वेश्चन है what is the SI unit of electric power. Electric power का एसआई यूनिट क्या होता है, तो पावर का यूनिट क्या होता है, वाट, ठीक है। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following is the correct formula of calculating electric power. Electric power calculate करने का क्या फार्मूला है, तो मेन फार्मूला क्या है, पी बराबर होता है वी आई।
इसी को आप आई स्क्वायर आर लिख दीजिए, V बराबर आई आर होता है, याद रखिएगा V बराबर आई आर होता है। इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, आई को अगर V में बदल दे तो वी स्क्वायर अपॉन आर, ठीक है। तो P बराबर क्या हो जाएगा आपका, आई स्क्वायर आर हो जाएगा, ठीक है। ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the unit of commercial electrical energy is. Commercial जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी होता है उसका यूनिट क्या होता है, आपको बता चुके हैं, वन किलो वाट आवर होता है। इसी को कितना जूल में अगर लिखना पड़े तो क्या होगा, थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन का पावर सिक्स जूल। इतना जूल को हम लोग क्या बोलते हैं, वन किलो वाट बोलते हैं। तो कौन ऑप्शन हो जाएगा आपका, किलो वाट आवर, सी ऑप्शन हो जाएगा। किलो वाट आवर का मतलब हो जाएगा वन के डब्ल्यू एच। अगला क्वेश्चन है द डिवाइस दैट कंज्यूम्स एक हज़ार watt of power for one hours usage how many units of electrical energy. अगर कोई डिवाइस है जो एक हज़ार वाट का है और एक घंटा चलता है तो कितना एनर्जी वो खर्च करेगा। तो देखिए एक हज़ार वाट चला, ठीक है, और एक घंटा के लिए चला, तो इसको क्या कीजिए, वाट को किलो वाट में बदल दीजिए। तो एक हज़ार वाट मतलब एक हज़ार से डिवाइड कर दीजिए तो कितना हो गया, वन किलो वाट हो गया। और कितना घंटा, एक घंटा के लिए चला तो गुने एक घंटा तो कितना हो गया, एक किलो वाट आवर हो गया, ठीक है। तो कौन हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका क्या होगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है if the potential difference across a device is ten volt and it's draws two ampere of current, what is the power. Power निकालना है और यहाँ पे क्या क्या दिया है आपको, वोल्ट दिया है, वोल्टेज दिया है और क्या दिया है, करंट दिया है, ठीक है। तो देखिए पावर निकालना है तो पावर बराबर क्या होता है, मेन फार्मूला का है वी इंटू आई। तो देखिए पावर बराबर क्या हो जाएगा, वी दिया है टेन और आई दिया है टू, तो कितना हो जाएगा बीस, तो पावर कितना हो जाएगा बीस वाट, ठीक है। तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following quantities is not related to electric power. Electric power से कौन सा यहाँ पे जुड़ा नहीं है, ठीक है। पी बराबर क्या होता है, वर्क अपॉन टाइम होता है, इसी को हम लोग वी आई भी लिखते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिकल पावर में। तो यहाँ पे टाइम आइए गया, वोल्टेज आइए गया और करंट आ गया, फिर भी को आई आर में बदलेंगे तो आर भी आ जाएगा, मतलब यहाँ पे कौन नहीं आएगा तो स्पीड नहीं आएगा। अगला क्वेश्चन है the energy consume by an electrical appliance is two kilo watt hour, how much energy is this in joules. तो दो किलो वाट आवर खर्च होता है किसी इलेक्ट्रिकल डिवाइस द्वारा, तो कितना जूल वो एनर्जी खर्च किया, तो दो गुने एक किलो वाट आवर में क्या होता है, वन पॉइंट थ्री पॉइंट सिक्स गुना टेन का पावर सिक्स जूल, गुना कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, सेवन पॉइंट टू गुना दस का पावर सिक्स जूल, ठीक है, इतना एनर्जी वो खर्च किया, ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following is a larger unit of electrical power. Electrical power का लार्जर यूनिट क्या है, तो वाट, वाट के बाद क्या होता है, किलो वाट, ठीक है।
ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका किलो वाट। किलो वाट के बाद क्या होता है, मेगावाट होता है, तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। What is the power consumed when a ten volt battery is connected to a पाँच ओम रेसिस्टर। ठीक है, तो यहाँ पे वोल्टेज दिया है टेन वोल्ट है और रेसिस्टेंस दिया है पाँच ओम, आपको पावर निकालना है तो पी बराबर क्या हो जाएगा, वी आई हो जाएगा। दूसरा फॉर्मूला लिख सकते हैं वी स्क्वायर बटा आर, क्योंकि वी और आर दिया है तो वी कितना है दस, दस का स्क्वायर बटा आर कितना है फाइव, कितना हो गया सौ में पाँच से डिवाइड करेंगे बीस, तो बीस वाट पावर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है if the resistance in circuit is double, ठीक है, रेसिस्टेंस को और डबल कर देते हैं किसी सर्किट में तो पावर पे क्या इफेक्ट होगा। तो पावर बराबर क्या होता है, वी स्क्वायर अपॉन आर होता है। तो रेसिस्टेंस डबल करेंगे मतलब रेसिस्टेंस बढ़ेगा तो पावर घटेगा, तो रेसिस्टेंस डबल करेंगे तो पावर क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, तो पावर विल बी हाफ। ये अच्छा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है the energy consume by an electric iron rated at पंद्रह सौ वाट। ठीक है, इलेक्ट्रिकल आयरन है जो पंद्रह सौ वाट का है, दो घंटा के लिए चलता है तो कितना एनर्जी खर्च होगा। तो देखिए पंद्रह सौ वाट हो गया, इसको किलो वाट में बदल लीजिए, एक हज़ार से डिवाइड कर दीजिए, ये किलो वाट हो गया। आगू ने कितना घंटा चला, दो घंटा, तो दो। ठीक है, जब भी वाट में दे टाइम दे तो दोनों गुना करके एक हज़ार से डिवाइड कर देना है। ठीक है, तो एक हज़ार से डिवाइड कीजिएगा, दो दो कट गया, पंद्रह दूना तीस, ठीक है, तीस बटा कितना हो जाएगा दस, फिर ये कट जाएगा कितना हो जाएगा तीन, तो तीन किलो वाट एनर्जी ये खर्च करेगा आयरन। अगला क्वेश्चन है which unit is commonly use for measuring electrical energy. ठीक है, किसमें मापते हैं हम लोग, तो ऊपर क्लियर है किलो वाट आवर में। अगला क्वेश्चन है what is the power dissipated in a resistor when the current flowing through it is double. जब करंट को डबल कर देंगे तो कितना पावर जो होगा लगेगा, यूज होगा। तो देखिए पी बराबर क्या होता है वी आई, अगर करंट को डबल करेंगे तो पावर भी क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा, तो पावर इज डबल्ड। अगला क्वेश्चन है in a circuit with constant resistance, किसी सर्किट में अगर कांस्टेंट रेसिस्टेंस है तो पावर कंजम्पशन जो होगा इफेक्ट होगा अगर हम वोल्टेज को डबल कर देते हैं तो पी बराबर क्या होता है वी आई, तो करंट को या वोल्टेज को डबल करेंगे तो पावर भी क्या होगा, डबल हो जाएगा। ठीक है, तो पावर क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the power factor of purely resistive AC current is. Power factor क्या होता है, प्योरली रेसिस्टिव एसी जो होता है एसी सर्किट में उसका पावर कितना होता है, माइनस वन होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है the rate at which electrical energy is consumed in a circuit is called. जिस रेट से इलेक्ट्रिकल एनर्जी खर्च होता है किसी सर्किट में उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को हम लोग पावर बोलते हैं। तो इस तरह हम लोग सिक्सटीन क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं इस पे बेस्ड। आई होप यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। जय हिंद।